भरे पड़े pubg the mobile game play video में। अब इस मैच में यार मैं अपनी पेटी बनते देख पा रहा था हर बार, मतलब हर बार ऐसी जगहों पे फंस रहा हूं जहां पे पेटी बनना लगभग तय हो जाता है और बहुत दिक्कतें भी होंगी, लेकिन यार जैसे तैसे करके कुछ ना कुछ जुगाड़ भिड़ा के जीतने की कोशिश करेंगे। खैर फिलहाल यहाँ अमेजिंग पार्क आए हैं और हमारे साथ साथ चार पांच बंदे और आए हैं।
Enemies ahead.
एक लेफ्ट में भी उतरा है।
और हमारे ये भाई नजार, अब देखो मुझे पता है लेफ्ट साइड से एक बंदा बैरल पटका रहा है, मुझे क्या करना चाहिए, यहां से उतर के कहीं ढंग की जगह पे जाना चाहिए, लेकिन मैं बहुत बड़ा ढीठ हूं। और अब यहां पे मेरी पेटी बनने वाली है, वो भी किस चीज की वजह से, सिर्फ और सिर्फ मेरी ढीठता की वजह से। इसलिए बोलता हूं यार ये ढीठता मुझे कभी ठिलाएगी जरूर, और कई बार ठिला भी चुकी है। लेकिन देखो हम फिर भी इतने ढीठ है कि ऊपर ही रिवाइव रिवाइव खेल रहे हैं, और मैं बस कोशिश कर रहा हूं कि यार रिवाइव हो जाऊं, जैसे तैसे हीलिंग पे लूं, उसके बाद यार सबकी पेटी बना के रख देंगे। तो मैं धड़ पर रिवाइव हो जाता हूँ, एक मेड किट भी पड़ी होती है यार, और लगाने लगता हूँ उसे, लेकिन ये लोग हमला कर देते उतने में ही।
हेलमेट वैसे नहीं सर। चलो मौन के लिए। एक नीचे है हाँ। ऑल
और रिवाइव होते ही यार चारों के चारों बंदों की पेटी बन जाती है। अब किस्मत सही चल गई क्योंकि यार हेलमेट हुलमेट कद्दू भी नहीं था, और ये दो बंदे तो उड़ते हुए आते और इनकी लगभग हवा में ही पेटी बना देते। कहाँ आना पड़ता है यार किल लेने के लिए, यही होता है यार। देखो लालची हो तो ऐसे ही हरकत करनी पड़ती है। और यहाँ पे आके मुझे एक बंदा ओपन में भगते हुए दिखता है, और देखो इस बंदे के टीममेट्स बहुत चालाक होते हैं, बेचारे अकेले बंदे को ओपन में भेज दिया, बोला कि भैया गाड़ी लेके आओ, वही कर रहा था मेरे ख्याल से, और हमने पकड़ लिया भाई को बिल्कुल।
और है।
और इनका एक बंदा तो यार रास्ते में ठिल गया और बाकी के बंदे बिल्कुल छत में बैठ के मजे से कवर के पीछे बैठ के डीपी पटका रहे होते हैं। तो देखो एक बंदे को मैं धैड़ पैड़ नॉक करता हूं और अब टाइम आ गया है अंधा रस करने का। और यहाँ पे जो सीन होंगे ना बहुत ही गजब होंगे।
यही है ऊपर।
अब ये सीन बहुत ही बढ़िया है, इसे आप यूसी खरीद सकते हो या सुपर चैट में बहा सकते हो। खैर उसके बाद मैं दोबारा से अमेजिंग पार्क पहुंच जाता हूं
खड़े हैं।
Enemies ahead!
ऊपर बंदे।
और यहां पे आके देखता हूं यार एक गाड़ी पड़ी है और गाड़ी के आगे जो पत्थर है उसके पीछे एक बंदा बैठा पड़ा है। अब देखो जिस हिसाब से ये भाई खड़े थे इससे सिर्फ एक ही बात है, तो मैं धैड़ पैड़ गाड़ी लाता हूं यहाँ पे।
देखिए राइट। आया है। गाड़ी आई।
अब आते टाइम मैं दो बंदे नॉक करता हूं, लेकिन जैसे मैं यहां पहुंचता हूं ना भाई हर कोई छुप चुका होता है, ना जाने कहां पे जाके कैसे गायब हो गए ये लोग। लेकिन जो दो बंदे नॉक किए थे उनमें से किसी की भी किल नहीं मिली। बस यहां पे आके एक बंदे को पकड़ लेता हूं मैं और उसकी सीधा पेटी बनाता हूं, क्योंकि यहां पे यार गायब हो जा रहे बंदे। और दोबारा से मैं अपनी मनपसंद जगह पे आ जाता हूँ यार, यहाँ पे बिल्कुल मजा टाइप आ जाता है। अब देखो ये लोग नीचे नीचे कूदे हैं और मैं यहीं पे रहूंगा क्योंकि नीचे गया अगर तो ये कहां से घूम के कब पेल देंगे कद्दू पता नहीं चलेगा। तो नीचे से फुटी स्टेप आ रहे थे, मैं नेट नूट करता हूं और कुछ भी नहीं उखड़ता नेट से। और ये शायद मैं पहली बार कर रहा हूं पीले धुएं में एडजस्ट। और इस बार भैया चाहे कुछ भी हो जाए रिवाइव होने नहीं दूंगा यार, घुस के ही पेलना पड़ेगा हमें।
यहीं पे।
और यहाँ पे सीन ऐसे होते हैं यार, इस स्क्वाड के अलावा एक गाड़ी भी गई थी यहीं कहीं से। तो देखो ओपन में जाऊंगा तो मैं भी ठेल सकता हूँ, लेकिन पेटी बनानी भी जरूरी है।
और इस स्क्वाड के तीन बंदों की मैं पेटी बना चुका हूँ, फ्लेयर भी आ रखी थी यहाँ कहीं, न जाने किसने मंगाई है। तो देखो तीन बंदे ठिल गए, लेकिन एक बंदा अभी भी यहीं कहीं बाकी है। और देखो वो बंदा सीधा पेटी बनाएगा, मतलब गोली चलनी चाहिए तब तक पेटी न बने जब तक वो हम पे भी लागू होता है, हमारी भी पेटी बनेगी सीधा। तो ध्यान से रहेंगे, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ यार, उछल कूदी में बिल्कुल रह रहा हूं मैं यहाँ पे। और बंदा होता कहाँ है देखो यार आप, क्या ही सीन करता है वो।
पड़ेगा हमें जोन में भी जाना है भाई। नेट किसने किया? उड़ गया उड़ गया उड़ गया उड़ गया वो। उड़ा है वो। मैंने देखा उसे उड़ते हुए। वे भाई यहीं पे यहीं पे।
और यार मानो या ना मानो, मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इस तरफ मैं सिर्फ और सिर्फ उस बंदे को ढूंढने आया था जो उड़ के चला गया था। अलग लेवल की ढीठता है मेरी भी। अब ये दो बंदे तो वो होते नहीं, लेकिन मुझे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यार दो किल फालतू में मिल गई, फ्री में मिल गई, तो दिक्कत किधर आ रही है। लेकिन देखो ये जगह भी झाड़ी झंकट से भरी पड़ी है, कोई भी कहीं पे भी लेटा हो सकता है। तो मैं धैड़ पैड जिसको नॉक किया था उनकी पेटी बनाता हूं और इधर गटका गुटका की साइड आ जाता हूं। और यहाँ पे भी आगे वाले घरों पे बंदे बैठे पड़े हैं। अब यहाँ पे यार मुझे घरों पे रहने में सिर्फ एक ही बात का डर होता है कि यार बाकी के बंदे मुझे नेट से ना पेल जाएं। मैं तो किसी का कुछ नहीं उखाड़ पाऊंगा नेट करके, लेकिन यार वो लोग पेटी भी बना देते हैं कभी-कभी।
तो मारने
अब यहाँ पे हम दोनों बच जाते लेंगे उसके साथ गलत सीन भी, लेकिन फिलहाल यहाँ एक बंदा कैंप करके बैठा होता है, होल्ड करके बैठा होता है, तो इस भाई को पेलने के लिए हम भी अंदर घुस जाते हैं।
घुसूं?
और यहाँ पे मैं प्री फायर नहीं दूंगा यार, मैं ठिलना नहीं चाहता। पहले भी गलत सीन हो गए हैं, इस बार घुस के ही गोलियां चलाएंगे सीधा। अब आपने सुना होगा ऊपर पहाड़ी की तरफ कोई एम टू फोर नाइन पटका रहा होता है, सौ गोलियां चला रहा होता है, और वो गन्ना अपना पूरा गेम बदल के रख देगी।
क्या हुआ?
और ये चीज मैं आज तक नहीं समझ पाता हूं।
भाई।
और यहाँ पे मुझे जिस चीज का डर होता है यार वही चीज होती है, वो भी बंदा लेटा पड़ा होता है। अब देखो भाई वैसे भी एम टू फोर नाइन पटका रहे हैं ऊपर से लेट के, तो यार वो सारी की सारी गोली हमारी गाड़ी में भर देता है। बंदे की मैंने पेटी तो बना दी लेकिन अपने पे गाड़ी नहीं है, तो मैं क्या चाह रहा होता हूँ वापस लेफ्ट वाले घरों पे जाना चाह रहा होता हूँ, लेकिन फिर से यार जोन नहीं होता वहां पे, तो बर्बादी हो जाती है समोक की।
राइट में है वाला।
और तांबे पे सुहागा करने के लिए राइट से कोई बंदा AUG भी पटका रहा होता है। अब देखो सीन क्या होता है, लेफ्ट वाला मैं घर इसलिए छोड़ता हूं क्योंकि मुझे पता था ये लोग ऊपर से आएंगे और पहाड़ी से उस घर पे गोलियां पेलना बहुत आसान होता है, लेकिन यार ये लोग बहुत जल्दी आ चुके होते और हमें रास्ते में ही पकड़ लेते हैं। और अब लेफ्ट वाले घरों पे जोन भी नहीं बचा होता, तो ओपन में ही जुगाड़ भिड़ाने होंगे। और ये थे हमारे एम टू फोर नाइन वाले भाई के जहरीले टीममेट, और उस भाई पे AUG पड़ी है। लेकिन देखो इन दोनों गन से खतरनाक गन तुम्हारे भाई पे पड़ी होती है, तुम्हारे भाई पे AWM पड़ी होती है बिल्कुल।
के पास लेटा हुआ है।
Enemies ahead!
वो वहीं पे है आगे।
अब हमारे सामने वाले भाई अमेजिंग पार्क से उड़ के जरूर भग लिए थे, लेकिन यहां से कहीं पे भी नहीं जा सकते हैं। और आखिरकार जाके।